हेलो गुड बार्डिंग आल कैसे हो आप सब आई होप आप समच्छे होगे चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डेली एंजल गाइडेंस की सीरीज देखते हैं आपके एंजल्स एंसिस्टर्स क्या गाइडेंस देना चाहते हैं आपको तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्लीज गाइट किजएगा इनिवर्स थे जब मेरे वीवर्स देख रहे हैं उनकी लिए क्या गाइडेंस रहेगी प्लीज गाइड कीज़े चलो ठीक है यह सब गाइबरेल का कार्ड है और देखे थे हैं तो यह ज़्यादा काड़ से इसका एक कीजिए ओके सो दमून का काड़ है यहाँ पर और मैं एक काड़ लोंगी नाइन ओफ गैबरेल ठीक है तो यहाँ पर यह है bottom of the deck देख लेते हैं bottom of the deck है the world का काड़ overall energy the world का आया है बहुत अच्छा काड़ है ठीक है तो चलिए यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ आपके जो काड़ हैं यह मुझे बता रहे हैं कि आपके जो आपके जो काड़ से न वह बता रहे हैं कि आपकी जिंदगी में कुछ new beginning होने वाली है कुछ chapter जो कोई ऐसा chapter जो खतम होकर कि एक नया जो है न स्टार्ट होने वाला है ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके life में कोई नया opportunity आने वाला है ऐसा मुझे feel हो रहा है कि आपको कुछ न कुछ good news ज़रूर मिलने वाली है चाहें आपके love relationship से हो बिजनेस से हो, studies related हो, admissions related हो, कोई न कोई आपकी health related हो, कुछ न कुछ तो आपको good news यहाँ पर मिलने वाली है क्योंकि यहाँ पर जो है यह जो chance है मुझे नजर आ रहा है कि आपने जो मेहनत की है इतने time से आप इतने time से किसी चीज में efforts डालते थे, इतने time से किसी चीज का wait करते थे तो वो जो है न मुझे नजर आ रहा है कि अब वो जो wish है आपकी, वो जो मेहनत है आपकी, वो मुझे fulfill होते हुए दिख रही है तो आपके जिन्दगी में एक new beginning होने का मुझे नजर आ रहा है कि हाँ यहाँ पर new beginning कुछ तो कुछ ना, कुछ जो है बहुत ही अच्छा होने वाला है जिससे आप जो है आपकी जिन्दगी में यह एक बहुत ही एक important time है ठीक है जिसको आप achieve करोगे और यहाँ पर कुछ बड़ा करने का time ठीक है जल से जल जो भी है आपके lover का call आ सकता है जो relationship बिगड़े हुए थे वो बन सकते है जिनकी शादी नहीं हो रही थी शादी से परिशान थे शादी नहीं fix हो रही थी यहाँ भी मुझे नजर आ रहा है कि कुछ ना कुछ जो है न good news मिलने वाली है क्योंकि शादी से related भी person भी आ सकता है ठीक है यहाँ पर ऐसा दिख रहा है इसके साथ ही मुझे नजर आ रहा है कि आपके सामने जो है कोई बड़ी opportunity है ठीक है तो उसको जो है ना पाने के लिए आपको improve करना पड़ेगा अपने आप पर काम करना पड़ेगा आपको अगर कुछ बड़ा करना है जै है ना पूरे नहीं हो रहे हैं तो आपको थोड़ा सा और प्लान बनाने की ज़रत है यहां पर guidance दी जारे कि और प्लानिंग करो बाबू और उसके बाद से जो है ना आप अपने intuition की सुनो ठीक है यहां पर ड़ना नहीं है क्योंकि ऐसा दिख रहा है जैसे कि बहुत सारे viewers मे जो guides हैं आप meditation करते हो करते हो नहीं करते हो तो करो ठीक है meditation नहीं करते हो तो करना है और meditation जिनको को आता है करने ठीक है उन लोगों को पता है कि उनकी intuition उनको क्या बता रही है उनको क्या guidance दे रही है ठीक है तो आपको कोई ना कोई आवाज मिलती होगी कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो लोग meditation करते हैं उसका अनुभाव कर चुके हैं वो लोग जानते हैं तो आपकी intuition आपको जो कहती हैं वो आपको follow करना है ठीक आपकी जिस भी situation के लिए आप चाहते हो कि हां मुझे इसमें guidance चाहिए एक मारे meditation करने बैठे हो देखो आपको guidance मिल जाएगी ठीक है आपको आपकी जो है intuition आपको बता देंगी तो डड़ का सामना करने से जो है न देखो आप डर रहे हो किसी चीज का सामना करने से जो है न यहां पर डर रहे हो तो वो डरना नहीं है यहां पर cards बताते हैं कि आपके strong बनना है strong बनकर जो है आपके सामने जो भी situation आ रही है उसको phase करना है तो ड़ना मना है ठीक है तो ड़ना मना है और ड़ना बिल्कुल भी नहीं ठीक है आप बस यही समझना कि मैं strong हूँ मैं strong हूँ अच्छा मैं एक और बात बोलूँगे कि जिनको भी बहुत ज़्यादा प्राब्लम्स होती हैं बहुत ज़्यादा एक इस्ट्रस रहता है और रात को नीद नहीं आती है या फिर काफी डर रहता है वो मुझे कमेंट करें तो मैं आपको उसका उपाय बता दूंगी ठीक है क्य मैं वीडियो बना करके डाल दूंगे कैसे अपने आपको हील करना है रात को ठीक है तो यहां पर बात करते हैं कि देखो यहां पर क्या है ना कि यहीं से कहानी स्टार्ट हो रही है यहां से तो क्या है ना कि आप बहुत मेहनत कर रहे हो वही काड है कि बहुत मेहनत कर रहे हो बहुत ज़्यादा efforts डाल रहे हो, prepare कर रहे है खुद को, है ना, हीमत नहीं हार रहे हो, कुछ करना है आपको, आपको अपना life purpose पता है, या फिर आपको जो पता है ना, एकदम से clear पता है, कि हाँ मेरा ये सपना है, तो मेरा ये सपना है, और इसके लिए मुझे जो करना हो, जो जो है लगातार आगे बढ़ रहे हो, किसी चीज को जो है ना, काफी लंबे टाइम से खीशते चले आ रहे हो, यानि कि आपके उपर responsibilities है, अपनी family का, आपने घर में आप बढ़े हो सकते हो, जिसके उपर बहुत सारे responsibilities है, और इसको समालना ही समालना है, उससे आप पीछे न करना चाहिए, है ना, तो इस तरीके की energy है, यहाँ पर, और मुझे cards बताते हैं, कि यही है, कि आपके अंदर डड़ है, तो यहाँ पर डड़ो मत, ठीक है, अपने डड़ को खतम करो, क्योंकि आप strong हो, ठीक, आप strong हो, आप किसी से डड़ने वाले, या फिर आप weak person नहीं हो आप बहुत ही strong person हो, ठीक, अपने आपको feel करो, ठीक है, तो यह है, तो यह रही, आज की angel guidance, मिलते हैं अगली reading में फिर, और tarot card reading मिलेगी आज, देखते हैं, tarot card reading ही मिलेगी, ठीक है, तब तक हसते रही है, मुस्करातरी और खुश रही है, बाबाई